नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel fun study में, जिसमें हम स्टैटिक जीके के हैंड रिटन नोट्स पढ़ते थे। दोस्तों, कुछ दिनों से ctet, आगामी ctet exam के लिए जो कि 29 दिसंबर से शुरू हो रहा है, उसके लिए हम लोगों ने विश्वास बैच चलाया था। जो भी बच्चे इस विश्वास बैच से जुड़ेंगे वो अपने आगामी एग्ज़ाम में ज़रूर सफल होंगे। दोस्तों, इंग्लिश पेडागॉजी की क्लास की शुरुआत हो चुकी है। आप लोग उसको जाके देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल की वीडियोज को जो देखिए उसका नोट्स भी बनाइए, जिससे आप अपने आगामी एग्ज़ाम से पहले रिवीजन कर सकें। दोस्तों, कल हम लोगों ने ईवीएस, परसों ईवीएस के नोट्स में जितना पढ़े थे, आज उसके आगे से शुरुआत करेंगे। दोस्तों, पहला पॉइंट है, एक बड़ा बड़ा हाथी एक दिन में 100 किलोग्राम से ज़्यादा पत्ते और झाड़ियाँ खा लेता है। अब दोस्तों, ऐसे ही क्वेश्चन उसमें पूछे जाते हैं कि एक बड़ा हाथी एक दिन में कितने किलोग्राम से ज़्यादा पत्ते और झाड़ियाँ खा लेता है। दोस्तों, ऑप्शन इतने नज़दीक नज़दीक के रहेंगे कि आपको कंफ्यूजन हो जाएगी, इसलिए जब तक आप एक से अधिक बार वीडियोस को नहीं देखेंगे आप कंफ्यूजन में रहेंगे, इसलिए आप लोग वीडियोज को बार-बार देखते रहिए। नेक्स्ट है दोस्तों, ये एक दिन में 2 से 4 घंटे ही सोते हैं। दोस्तों, अब उसमें लाइन टू लाइन आपको याद होना चाहिए कि 2 से 4 घंटे ही सोते हैं। अब उसमें ऑप्शन आ जाएगा 2 से 3 घंटे, 3 से 4 घंटे, 1 से 4 घंटे, 2 से 4 घंटे। तब आप अगर सही से नहीं पढ़े हैं तो आप भूल जाएंगे, इसलिए आप लोग वीडियोज को ज़्यादा से ज़्यादा देखिए। नेक्स्ट है दोस्तों, 3 महीने के हाथी का वजन 200 किलोग्राम तक होता है। दोस्तों, बहुत ही इम्पॉर्टेंट पूछा जाएगा, इसमें 3 महीने के हाथी का वजन कितना होता है, आपको उत्तर देना होगा 200 किलोग्राम तक। नेक्स्ट दोस्तों, परजीवी, वह जीव जो दूसरे जीव को मारे बिना उनसे पोषण प्राप्त करते हैं परजीवी कहलाते हैं। दोस्तों, जो अपने भोजन के लिए दूसरों पर निर्भर रहें उन्हें पर कहते हैं और इसीलिए वो परजीवी होते हैं। इनका उदाहरण है जूं और किलनी, ये सब परजीवी होते हैं।
नेक्स्ट दोस्तों, सहजीवी। ये दो प्राणियों में पारस्परिक लाभजनक आंतरिक साझेदारी होती है। ये सहभागिता दो पौधों, दो जंतुओं तथा पौधों और जंतु के पारस्परिक संबंध में हो सकती है। दोस्तों, आपको इसमें एक उदाहरण दिया होगा, भैंस के ऊपर बगुले का बैठना। दोस्तों, अब आप लोग सोच रहे होंगे कि भैंस के ऊपर अगर बगुला बैठा है तो उससे भैंस को क्या फ़ायदा है। भैंस को फ़ायदा है कि उसके शरीर पर जो भी कीड़े मकोड़े होते हैं वो आसानी से बगुला खा लेता है और उसके शरीर की सफाई हो जाती है। और बगुले को क्या फ़ायदा है? बगुले को फ़ायदा है कि उनको आसानी से भोजन मिल जाता है। इसलिए एक दूसरे को एक दूसरे से भोजन में और एक भैंस को अपनी शरीर स्वच्छ रखने में मदद मिल जाती है। इसलिए इन दोनों को भैंस के ऊपर बगुले के बैठने को सहजीवी कहा गया है। दोस्तों नेक्स्ट है खेजड़ी। खेजड़ी यह एक प्रकार का पेड़ है जो दोस्तों सहजीवी में एक और उदाहरण है लाइकेन। लाइकेन में कवक व शैवाल के बीच सहजीवी संबंध है। दोस्तों नेक्स्ट है खेजड़ी। यह एक प्रकार का पेड़ है जो रेगिस्तान इलाके में पाया जाता है। दोस्तों आपसे पूछा जाएगा खेजड़ी वृक्ष कहाँ पाया जाता है, आपको आंसर देने होंगे। इसे अधिक पानी की आवश्यकता नहीं होती। इस पेड़ की को की छाल दवा के काम आती है। अब दोस्तों यहीं से क्वेश्चन पूछे जाएंगे कि किस पेड़ के छाल दवा के काम आते हैं, उसमें आपको खेजड़ी चुनना होगा। इसकी लकड़ी में कीड़े नहीं लगते। एक एक लाइन बहुत ही महत्वपूर्ण है। एनसीईआरटी के सार बिंदु आपको एक जगह पढ़ाए जा रहे हैं। आप वीडियोज को ज़्यादा से ज़्यादा देखिए, शेयर करिए अपने दोस्तों के पास और पसंद आए तो आप लाइक करिए। दोस्तों नेक्स्ट है, यह छाए छायादार वृक्ष है जिसकी छाया में बच्चे खेलते हैं। दोस्तों अब हम लोग पढ़ेंगे RTE, right to education act अधिनियम 2009। ये दोस्तों 6 से 14 वर्ष के सभी बच्चों को मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार देता है। दोस्तों नेक्स्ट है हम लोगों का टॉपिक स्थान और वहाँ पर घर कैसे होते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण, जिसमें सबसे पहला है मनाली। मनाली में जो घर होते हैं वो पत्थर व लकड़ी से बने ढालू छत वाले होते हैं। दोस्तों एक एक लाइन, एक एक शब्द आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। पत्थर व लकड़ी से बने ढालू छत वाले। अब अगर वहाँ पर आपसे पूछ लिया कि पत्थर व लकड़ी से बने ढालू छत वाले। तो अब आप तुरंत अगर आप वीडियो को सही से देखे हैं तो आप मनाली उत्तर दे पाएंगे, नहीं तो अगर आप नहीं पढ़े हैं तो आपको कंफ्यूजन हो जाएगी। नेक्स्ट है दोस्तों राजस्थान। राजस्थान में गर्मी बहुत पड़ती है, इसलिए वहाँ मिट्टी के घर जिनकी छतें कटीली झाड़ियों से छाई होती हैं और इनकी दीवारें दोस्तों बहुत मोटी-मोटी बनाई जाती हैं, जिससे गर्मी से ये लोग बच सकें। नेक्स्ट है दोस्तों असम। असम में बांस के खंभों पर बने ऊंचे ऊंचे घर होते हैं। दोस्तों असम बाढ़ प्रभावित इलाका है, इसलिए वहाँ जो भी घर बनाए जाते हैं बांस के खंभों पर बनाए जाते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों लद्दाख। लद्दाख पत्थर के बने घर जिनके फर्श और छतें लकड़ी की बनी होती हैं। दोस्तों सारे आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, इसलिए आप लोग वीडियोज पर विश्वास बैच इसीलिए नाम दिया गया है कि आप जितना विश्वास करेंगे आप उतना अपने आगामी एग्जाम में सफल होंगे। नेक्स्ट दोस्तों राज्य और व्यंजन बहुत ही महत्वपूर्ण, उसमें पूछा जाता है कि कचनार के फूल, फूलों की सब्जी कहाँ खाई जाती है। अब आपको ऑप्शन दे देगा उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और पश्चिम बंगाल और केरल। अब आप अगर नहीं खाए हैं तो सोचेंगे कि केरल का से कचनार का से केरल, और आप उत्तर लगा देंगे केरल, लेकिन आपको उत्तर गलत हो जाएगा और आपके माइनस मार्किंग प्लस हो जाएंगे, वो हो जाएंगे और आप अपने आगामी एग्जाम में अच्छा मार्क्स लाने में आपको दिक्कत होगी। इसलिए आप लोग वीडियोज को ज़रूर देखें और एक बार देखने से आपको फ़ायदा नहीं होगा, कम से कम दो से तीन बार आप वीडियोज को देखिए। देखते हैं दोस्तों हम लोग उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में कचनार के फूलों की सब्जी खाई जाती है। आप लोग ये ना सोचना है कि का से कचनार का से केला, ये का से केला और ये दोनों में आपको कन्फ्यूजन हो जाएगा। फिर आप केरल, फिर बाद में जब केरल आएगा तो उसमें भी आप कंफ्यूज हो जाएंगे। दोस्तों नेक्स्ट है केरल। आप केरल में देखिए केले के फूलों की सब्जी। अब आप यहाँ बना सकते हैं कि का से केला और का से केरल, लेकिन कंफ्यूजन है दोस्तों। वहाँ कचनार है, कचनार उत्तर प्रदेश में खाई जाती है और केरल, केरल में केलों के फूलों की सब्जी खाई जाती है। नेक्स्ट दोस्तों महाराष्ट्र। महाराष्ट्र सहजन के फूलों के पकौड़े खाए जाते हैं। दोस्तों कई शिफ्ट में एग्जाम होता है, इन तीनों से एक एक शिफ्ट में यही क्वेश्चन बार बार रिपीट होते रहेंगे। नेक्स्ट है दोस्तों गुलाब जल और ग्लिसरीन बराबर मात्रा में मिलाकर शीशी में भर लो, इसमें कुछ बूंदें नींबू की डालो, इसके इस्तेमाल से सर्दी में त्वचा नहीं फटती है। दोस्तों आप अपना कारण जानते हैं कि अगर आप नहीं पढ़ेंगे तो आप एग्ज़ाम में सफल नहीं हो पाएंगे, इसलिए आप लोग वीडियोज को देखें। जितनी भी वीडियोज विश्वास बैच में डाली जाए आप विश्वास करके उसको देखिए और आप सफल होइए। नेक्स्ट है दोस्तों, यूपी का कन्नौज जिला इत्र के लिए प्रसिद्ध है। फिर इसमें इत्र, गुलाब जल और केवड़ा तैयार किया जाता है। अब उसमें पूछा जाएगा कौन सा जिला इत्र के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट दोस्तों, फिर है राज्य और उसके पड़ोसी राज्य। पहला है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में स्पर्श करने वाला एकमात्र केंद्र शासित प्रदेश है दोस्तों दिल्ली। देश है उत्तर प्रदेश से जो टच होता है नेपाल, और राज्य में है उत्तराखंड, बिहार, झारखंड और मध्य प्रदेश। राजस्थान से है दोस्तों छत्तीसगढ़, हरियाणा और हिमाचल। ये आपके मैप के क्वेश्चन हैं, आप लोग इनको जरूर पढ़िए। आप एक बार मैप देख लीजिए भारत का, जिससे आपको कंफ्यूजन ना हो। नेक्स्ट दोस्तों केरल। केरल से कर्नाटक, तमिलनाडु, पांडिचेरी का माहे नाम वाला भूभाग उससे टच होता है। नेक्स्ट दोस्तों महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और गोवा, इतने राज्यों राज्य से महाराष्ट्र की सीमा टच होती है। नेक्स्ट है दोस्तों जम्मू और कश्मीर, इसमें पंजाब व हिमाचल प्रदेश। नेक्स्ट दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण, इसको आप लोग छः शिफ्ट होते हैं, छः से सात जितने भी शिफ्ट होंगे सारे शिफ्ट से इसी में से एक किसी में असम का आ जाएगा, किसी में लद्दाख का, किसी में केरल का, किसी में राजस्थान का, फिर किसी में असम का। इसलिए आप लोग जो बहुत महत्वपूर्ण है उनको ज़रूर देखें। दोस्तों असम में बांस से बना पुल प्रयोग करते हैं आने जाने के लिए। असम में बांस से पुल जो बना होता है उसका प्रयोग करते हैं। दोस्तों बांस का पुल कई जगह प्रयोग करते हैं, लेकिन जो आपकी एनसीईआरटी बुक में दिया है वही आपका सही माना जाएगा। और एनसीईआरटी में बांस से बना पुल असम के लिए दिया गया है, आपको पेपर में दिया रहेगा। आपको असम अगर वीडियो में आप पढ़े हैं तो आप असम तुरंत पहचान जाएंगे। नेक्स्ट दोस्तों लद्दाख। लद्दाख में है ट्राली से, लकड़ी से बना झूला ट्राली से होता है लद्दाख में, ट्राली टाइप का, इसलिए आप लोग इनको ज़रूर जाने रहें। नेक्स्ट है दोस्तों केरल। केरल में बल्लम जो नाव होती है, केरल में उसको बल्लम नाम दिया जाता है, जो कि छो लकड़ी से बनी छोटी नाव होती है। दोस्तों अब आपसे पूछ लिया जाएगा कि बल्लम से कहाँ के लोग यात्रा करते हैं? तो आप अगर पढ़े हैं तभी आप केरल उत्तर पहचान पाएंगे, नहीं तो कर्नाटक उत्तर लगा के और चले आएंगे। नेक्स्ट दोस्तों राजस्थान, राजस्थान में ऊंट गाड़ी, राजस्थान में ऊंट गाड़ी का प्रयोग होता है, ये लोग, ये तो सब लोग जानते हैं। नेक्स्ट दोस्तों मैदानी इलाकों के गांव, मैदानी इलाकों के गांव में बैलगाड़ी प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट दोस्तों उत्तराखंड, उत्तराखंड में उबाड़ खबाड़ पथरी पथरीले रास्ते, देख पर्वतीय इलाके हैं इसलिए वहाँ पर पथरे पड़े होते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियोज पसंद आए तो आप लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। इंग्लिश पेडागॉजी की क्लास की शुरुआत हो गई है, भरपूर देखिए, एक एक पॉइंट उसी से आएंगे। जितना आप विश्वास करेंगे आप अपने आगामी एग्जाम में सफल होंगे। दोस्तों जल्द ही हम लोग आपके लिए हिंदी पेडागॉजी की क्लास की शुरुआत करेंगे। दोस्तों अगर आपको वीडियोज़ पसंद आए तो आप शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और विश्वास करिए। धन्यवाद दोस्तों।